हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
सत्ता के दम पर मोदी सरकार युवाओं को कर रही नजरअंदाज। अग्निपथ योजना के विरोध में बड़ा आंदोलन करने की तैयारी में सांसद बेनीवाल ने जोधपुर के बाद बुधवार को जैसलमेर और बाड़मेर का दौरा किया, साथ ही जनसंपर्क किया। इस दौरान सांसद बेनीवाल ने केंद्र पर जमकर निशाना साधा, साथ ही कहा कि मोदी सरकार पहले किसान विरोधी कानून लेकर आई, अब केंद्र ने सेना जैसे संस्थान में संविदा आधारित नौकरी देने का निर्णय लेकर युवाओं के साथ भद्दा मजाक किया है। केंद्र सरकार द्वारा सेना भर्ती को लेकर निकाली गई योजना अग्निपथ को लेकर देश भर में विरोध प्रदर्शन जारी है। वहीं नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल 27 जून को जोधपुर में केंद्र की इस अग्निपथ योजना के विरोध में विशाल जनसभा का आयोजन करने वाले हैं। इसी सिलसिले में हनुमान बेनीवाल ने जहां मंगलवार को जोधपुर में जनसंपर्क किया, तो वहीं आज उन्होंने बाड़मेर और जैसलमेर के कई गांवों में जनसंपर्क साधा, साथ ही लोगों से ज्यादा से ज्यादा संख्या में 27 तारीख को होने वाली विशाल आम सभा में शामिल होने का भी आह्वान किया। इस दौरान सांसद बेनीवाल ने जनसभा को संबोधित करते हुए केंद्र सरकार पर निशाना साधा। सांसद बेनीवाल ने कहा कि मोदी सरकार को युवाओं ने वोट देकर शीर्ष पर बैठाया, मगर सत्ता के दम पर केंद्र युवाओं को नजरअंदाज कर रही है। राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक तथा नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल बुधवार को बाड़मेर तथा जैसलमेर जिले के दौरे पर रहे। इस दौरान बेनीवाल ने आगामी 27 जून को जोधपुर मुख्यालय पर केंद्र सरकार द्वारा संविदा आधारित सेना भर्ती योजना के विरोध में प्रस्तावित युवा हुंकार महारैली को लेकर जनसंपर्क किया। बेनीवाल ने कहा, मोदी सरकार पहले किसान विरोधी कानून लेकर आई और अन्नदाताओं के संघर्ष के बाद सरकार को झुकना पड़ा। अब केंद्र ने सेना जैसे संस्थान में संविदा आधारित नौकरी देने का निर्णय लेकर युवाओं के साथ भद्दा मजाक किया। इसी बात को लेकर टीओडी के विरोध में जोधपुर मुख्यालय पर आरएलपी विशाल सभा करेगी, जहां हम लोकतांत्रिक रूप से सरकार के इस फैसले का विरोध करके सरकार को झुकाएंगे। इस दौरान आरएलपी के प्रदेश अध्यक्ष व भोपालगढ़ विधायक पुखराज गर्ग, प्रदेश महामंत्री उम्मेद राम बेनीवाल सहित कई नेता सांसद हनुमान बेनीवाल के साथ मौजूद रहे। जागरूक टीवी के लिए बाड़मेर से ठाकरा राम मेघवाल की रिपोर्ट।